किसी जंगल में चुन्चुन नाम की शरारती गिलहरी अपनी मा किट्टू के साथ रहती थी। चुन्चुन कभी भी किट्टू की बात नहीं मानती थी। चुन्चुन की हरकतों से जंगल के सभी जानवर बहुत परिशान रहते थे। एक दिन चुन्चुन पेड़ पर खेल रही थी और उसी पेड़ पर फर्राटा नाम का एक बंदर भी सो रहा था फर्राटा को देख चुन्चुन ने अपनी मा से कहा मा ये बंदर हमारे पेड़ पर के सो रहा है ये पेड़ तुम्हारा कब से हो गया चुन्चुन? सोने दो उसे लेकिन मा जंगल में और भी तो पेड़ है इससे कहो किसी दूसरे पेड़ पर जाका सोई चुन-चुन जैसे ये जंगल सबका है वैसे ही ये पेड़ भी सबका है इसलिए तुम इस पेड़ से उसे नहीं आटा सकती किट्टू ये बोलकर चली गई लेकिन चुन-चुन को एक शरालत सुजी वो बंदर के पास पहुँची उसने बंदर की पूँच को पेड़ की तहनी से बांद दिया उसके थोड़ी ही देर बाद जब फराटा बंदर सो कर उठा तो उसने दूसरी तहनी पर चलांग लगाने की कोशिश की लेकिन उसकी पूँच बंदी होने के कारण वो दूसरी तहनी तक नहीं पहुँच सका और वही पेड़ से उल्टा लटक कर चिलाने लगा बचाओ, बचाओ, मैं यहाँ पेड़ पर उल्टा लटक लगा हूँ, बचाओ फराटा के चिलाने की आवाज सुनकर सभी जानवर वहां आ गए और तभी वहां मौझूद जंगल का राजा शेर सिंग बोला अरे फराटा, तुम इतना चिला क्यों रहे हो? किसी ने मेरी पूँच टेहनी से बांदी है लेकिन तुम्हारी पूँच टेहनी से कौन बांदेगा? किसी को क्या मिलेगा ऐसा करके? ये काम उस शरार सी चुन्चुन ने किया होगा वो ही जंगल के सभी जानवरों को परिशान करती है ये बाते किट्टू और चुन्चुन पेड़ के उपर बैठ कर सुन रहे थी इतने में चुन्चुन बोली हाँ, मैंने ही बंदर की पूँच पेड़ से बांदी है लेकिन तुमने ये सब क्यों किया? बंदर ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? जंगल में इतनी सारे पेड़ है तो ये बंदर इस पेड़ पर क्यों सोया? ये हमारा पेड़ है ये सुनकर सभी जानवर हैरान रह गए तब हीरन बोला चुन्चुन एक बात कान खोल कर सुन लो ये जंगल सब का है इसलिए यहां के पेड़ों पर भी सब का अधिकार है चुन्चुन अगर अब तुमने जंगल में किसी जानवर को तंग करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें इस जंगल से निकाल दूँगा ये सुनकर किट्टू जल्दी से बोल पड़ी नहीं नहीं महाराज चुन्चुन अब एक छोटे है उसको माफ कर देजे आज के बाद वो ऐसी शरारत कभे भे नहीं करेगी मैं अभे फराटा की पूँच खोल देती हूँ ये कहकर किट्टू फराटा बंदर की पूँच पेर की टहनी से खोलने लगी और तभी फराटा बंदर पेर से गिर गया इतने में शेर सिंग बोला किट्टू, किट्टू, समझा देना अपनी बेटी को ये उसके लिए आखरी शेतावनी है ये बोलकर शेर सिंग और जंगल के बागी जानवर वहां से चले गए और किट्टू ने चुन-चुन से कहा चुन-चुन, तुम ये शरार पे करना कब छुड़ोगी? तुम्हारी ये ना समझी, किसी दिन तुमारे लिए मुसीबत बन जाएगी, समझी? किट्टू की बात का चुन-चुन पर कोई असर नहीं हुआ ऐसे ही कुछ दिन बीट गए, कि तभी किट्टू को किसी काम से जंगल से बाहर जाना पड़ गया और उसने चुन-चुन से कहा चुन-चुन, मैं एक जरूरी काम से जंगल के बाहर जा रही हूँ लेकिन तुम यहां किसी को परिशान मत करना और जंगल से कहीं दूर मत जाना ठीक है मा, आप चिंटा मत करो मैं किसी को परिशान नहीं करूंगी लेकिन चुन-चुन की बात पर किट्टू को विश्वास नहीं था इसलिए उसने अपने पडोस में रहने वाले कालू कवे से कहा कालू भाई, मैं जंगल से बाहर जा रही हूँ एक तो दिन में वापस आ जाऊंगी क्या तुम चुन-चुन का खयाल रखोगे? ठीक है किट्टू, लेकिन जल्दी आने की कोशिश करना तुमारी बेटी को ज्यादा जिन तक संबालना मेरे बस की बात नहीं है किट्टू चली गई और चुन-चुन वहीं जंगल में रहने लगी एक दिन चुन-चुन पेड़ पर अकेली बैटी सोच रही थी मा को गए हुए इतने दिन हो गए क्यो ना मैं भी जंगल से बाहर जाकर मा से मिलूँ मा मुझे देखकर कितना घुशोंगी ये सोचते हुए वो पेड़ से उतरने लगी ताकि वो जंगल से बाहर जा सके लेकिन पेड़ से उतरते हुए उसे कालू ने देख लिया और वो बोला चुन-चुन तुम कहां जा रही हो पेड़ से नीचे के उतर रही हो कही नहीं कालू अंकल कालू की बात सुनकर चुन-चुन वहां से चली जाती है और वो जंगल से बाहर जाने की कोशिश में रास्ता भूल जाती है अब उसे दूर दूर तक कोई नहीं दिखाई देता जिससे वो रास्ता पूछ सके उधर किट्टू जब पेड़ पर वापस आई तो उसे चुन-चुन कहीं नहीं दिखाई दी उसने कालू से पूछा कालू भाई, कालू भाई, चुन-चुन कहा है? उसने थोड़ी देर पहले मुझसे कहा था कि वो पानी पीने जा रही है उसके बाद वो अभी तक नहीं लाटी कहीं वो किसी मुसीबत में न फस जाए हमें जाकर उसके मदद करनी चाहिए और रात में होने वाली है हमें अभी जाकर जंगल के सभी जानवरों को बताना चाहिए ये कहकर किट्टू और कालू ने जंगल के सभी जानवरों को सारी बात बता दी सभी चुन्चुन को इधर उधर ढूनने लगी लेकिन वो कहीं नहीं मिली तभी कालू को आस्मान में एक बाज उड़ता हुआ दिखाई दिया तभी कालू ने कहा वो देखो आस्मान में बाज उड़ रहा है इस समय ये बाज आस्मान में क्या कर रहा है लगता है वो अपना भरजन जून रहा है हिरन की बात सुनकर किट्टू घबरा गई और बोली कहीं ऐसा तो नहीं उस बास के नजर मेरे किट्टू पर पढ़ गई हो तुन चिंटा मत करो मैं अभी अपने दोस्त मिट्टू तोटे के साथ जाता हूं अब पता करता हूं यह कहकर कालू मिठ्टू के साथ बास का पिछा करने चला गया उसने देखा कि बास चुन चुन के ऊपर मंडरा रहा था यह देखकर कालू समझ गया कि उस बास का शिकार चुन चुन ही थी उसने सारी बास जंगल के जानवरों को बता दी और वापस चुन-चुन की मदद करने मिठू तोते के साथ चला गया अब बाज ने मौका पाकर चुन-चुन को अपने पंजो में दबा लिया ये देखकर कालू बोला मिठू चल दे अज बाज के बाज चलो नहीं कर वो चुन-चुन को कह जाएगा ये सुनकर मिठू और कालू आसमान में बाज से लड़ने लगी वो दोनों बाज पर अपनी चुँच से लगातार वार करने लगे इसी दोरान चुन-चुन बाज के चंगुल से छूट गई चुन-चुन को नीचे गिरता देख जानवरों ने पत्तियों और घास से बना हुआ जाल नीचे बिछा दिया चुन-चुन उस नरम जाल पर आ गिरी चुन-चुन बेटा तुम ठीक तो हो ना हाँ माँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ चुन-चुन हम तुम्हें इसलिए समझाते थे कि शरारत मत किया करो देखा तुम कितनी बड़ी मुसीबत में भस गई ये सुनकर चुन-चुन अपनी मा से भूली मुझे माफ कर दो मा मैंने कभी आपकी बात नहीं सुनी अब से मैं कोई शरारत नहीं करूँगी